क्या आपका मोबाइल हैंग करता है? क्या आपका मोबाइल net open करते ही स्लो हो जाता है? और क्या आपका मोबाइल overheat करता है? सो, आज मैं आपको इन प्रॉब्लम्स को सोल्व करने के लिए तीन बेसिक स्टेप्स बताऊंगा, जिसको फॉलो करने पर आपके मोबाइल की ये तीनों प्रॉब्लम्स अप्रोक्स फिफ्टी परसेंट तक सोल्व हो जाएंगी। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक ऐसी यूनिक ट्रिक के बारे में बताऊंगा जिसे फॉलो करने पर आपके मोबाइल की हैंगिंग प्रॉब्लम लगभग नब्बे परसेंट तक सोल्व हो जाएगी। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Step number one, free up your mobile storage.
अगर आपका मोबाइल हैंग करता है, ओवरहीट करता है या स्लो चलता है तो आपके मोबाइल की स्टोरेज फुल हो सकती है, जिस वजह से ये हैंग कर रहा है, ओवरहीट कर रहा है एंड स्लो चल रहा है। सो because आपके मोबाइल में रनिंग करने वाले ऑल एप्लीकेशंस अपना डाटा बनाते रहते हैं, बट जब उनको डाटा नहीं मिल पाता because आपके मोबाइल की इंटरनल स्टोरेज है वो फुल हो जाती है और रनिंग एप्लीकेशंस को वहाँ से डाटा नहीं मिल पाता, जिस वजह से वे एप्लीकेशंस ओवरलोड हो जाती हैं, स्लो चलने लगती हैं एंड आपके मोबाइल को हैंग करती हैं, आपके मोबाइल को बहुत ज़्यादा ओवरहीट करती हैं एंड आपके मोबाइल के अंदर लैगिंग स्टार्ट हो जाती है। सो, आपको अपने इंटरनल स्टोरेज को अप्रोक्स वन जी बी तक फ्री करना है।
Step number two, delete unusable and antivirus cleaning applications. अगर आपके मोबाइल में कोई ऐसी एप्लीकेशन पड़ी हुई है जिसको आप यूज़ नहीं करते हो या फिर आपने जिसका बहुत दिनों से यूज़ नहीं किया है, तो आप उस एप्लीकेशन को फोर्स स्टॉप कर सकते हो या उस एप्लीकेशन को डिलीट कर सकते हो, because ये एप्लीकेशंस आपके मोबाइल में पर रन करती रहती हैं एंड जब आपका डाटा खुल जाता है तो आपका डाटा यूज़ करती हैं एंड अपना डाटा को बनाती हैं एंड आपके मोबाइल के स्टोरेज को घेर देती हैं, जिस वजह से आपका मोबाइल हैंग करने लगता है। और अब आप ये सोच रहे होंगे कि इसने हमें एंटीवायरस एप्लीकेशन को डिलीट करने को क्यों कहा। सो, अब मैं आपको उसका रीज़न बताता हूँ। ये एंटीवायरस एंड क्लीनिंग एप्लीकेशंस आपके मोबाइल को ना तो क्लीन करती हैं एंड ना ही एंटीवायरस से बचा, बट ये एप्लीकेशंस जब आप डाउनलोड करते हो एंड इनका यूज़ करते हो, ये एप्लीकेशन क्या करती हैं, आपके आपके मोबाइल का एक कैश डाटा होता है उसको डिलीट कर देती हैं एंड ये शो करती हैं कि हमने आपके मोबाइल के रैम को फ्री कर दिया है एंड आपका मोबाइल अब ठीक ठाक कंडीशन में है, बट जिससे आपके मोबाइल की परफॉर्मेंस कम हो जाती है एंड आपका मोबाइल हैंग करने लगता है, ओवरहीट करता है, आपका मोबाइल lag होने लगता है। सो, आपको इन एंटीवायरस एंड क्लीनिंग एप्लीकेशंस को तुरंत डिलीट कर देना चाहिए। Step number three, reboot restart your phone.
आजकल सभी लोग अपने एंड्रॉयड मोबाइल्स का ओवर यूजेज स्टार्ट कर दिया है, जिसके कारण आपका एंड्रॉयड जो मोबाइल है वो कुछ समय बाद उसकी परफॉर्मेंस कम हो जाती है। इसलिए आपको अपने मोबाइल्स को समय समय पर रिबूट या रिस्टार्ट कर देना चाहिए, because इससे आपके मोबाइल को आराम मिलेगा, प्रॉपर रेस्ट मिलेगा एंड आपका मोबाइल थोड़ा फास्ट हो जाएगा एंड आपके मोबाइल की इससे आपके मोबाइल की बैटरी लाइफ भी इंक्रीज़ हो जाएगी। सो, अब बात कर लेते हैं उस यूनिक ट्रिक के बारे में जिसकी बात मैंने आपसे वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट में कही थी। इस ट्रिक का यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले अपनी मोबाइल्स की सेटिंग्स में जाना होगा एंड then नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे आपको अबाउट फ़ोन नाम का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर टैप करेंगे एंड अगेन नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपको यहाँ पर बिल्ड नंबर नाम का ऑप्शन शो कर रहा है, इस पर सिक्स टाइम्स टैप करेंगे एंड आपका मोबाइल के अंदर डेवलपर ऑप्शन अनेबल हो जाएगा। Now back करेंगे एंड डेवलपर ऑप्शन को ओपन करेंगे एंड नीचे थोड़ा स्क्रॉल कीजिए और आपको यहाँ पर रनिंग सर्विसेज नाम का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर टैप करेंगे। बिंगो, आपके सामने ऑल रनिंग एप्लीकेशंस का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। सो, आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मेरे मोबाइल में इस समय कितनी एप्लीकेशंस रन कर रही हैं और इसके साइड में आपको एक शो रनिंग सर्विसेज का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आ, इस पर टैप करेंगे एंड आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके मोबाइल के अंदर जितने भी कैश्ड प्रोसेस चल रहे हैं आ, वो आपके सामने दिखाई दे रहे हैं एंड आप इन्हें स्टॉप करना चाहते हैं तो आप इनको स्टॉप भी कर सकते हैं। और चाहे आप रनिंग सर्विसेज के किसी भी एप्लीकेशंस को भी स्टॉप कर सकते हैं, जिस एप्लीकेशन को आप चाहते हैं स्टॉप करना उस एप्लीकेशन को आराम से स्टॉप कर सकते हैं। सो, मिलते हैं आपसे एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए good bye.
Like a Hellcat.